आज की इस वीडियो की शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी की पुरानी वीडियो से करते हैं, जिसमें वे कह रहे हैं कि मुझे कसम इस मिट्टी की। आगे आप खुद सुनिए।
वो लूट रहे हैं सपनों को, वे लूट रहे हैं सपनों को, मैं चैन से कैसे सो जाऊं। वे लूट रहे हैं सपनों को, मैं चैन से कैसे सो जाऊं। वो बेच रहे हैं भारत को, वो बेच रहे हैं भारत को, खामोश मैं कैसे हो जाऊं। हाँ मैंने कसम उठाई है, हाँ मैंने कसम उठाई है, मैं देश नहीं बिकने दूंगा, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा।
हमने आपको ये बयान आखिर क्यों सुनाया, ये भी जान लीजिए। सरकार ने सोमवार को National Monetisation Pipeline launch कर दिया है। वित्त मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि इसके तहत वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस से दो हज़ार पच्चीस तक छह लाख करोड़ रुपए के एसेट्स बेचे जा सकते हैं। इसमें सड़क, परिवहन एवं राजमार्ग, रेलवे, बिजली, पाइपलाइन एवं natural gas, civil aviation, shipping ports, सार्वजनिक वितरण, माइनिंग, कोल और हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स मंत्रालयों से जुड़ी एसेट्स शामिल हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने साफ किया कि सरकार केवल अंडर यूटिलाइज्ड एसेट्स को ही बेचेगी। इसका हक सरकार के पास ही रहेगा और प्राइवेट सेक्टर के पार्टनर्स को तय समय के बाद अनिवार्य रूप से वापस करना होगा। अब मोदी जी का एक और बयान सुनिए, जिसमें वह रेलवे को ना बेचने की बात कर रहे हैं।
कुछ लोग अफवाहें फैलाते हैं। आप में से कई लोग होंगे जो बीस साल की उम्र के बाद, बाईस साल की उम्र के बाद, पढ़ाई करने के बाद रेलवे से जुड़े होंगे। मैं जन्म से जुड़ा हुआ हूं, इसलिए आप लोगों से ज्यादा रेलवे के प्रति मेरा प्यार है, क्योंकि मेरा तो जीवन ही उसके कारण बना है। जो लोग अफवाहें फैला रहे हैं कि रेलवे का प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, वो सरासर गलत है। मुझसे ज्यादा इस रेलवे को कोई प्यार नहीं कर सकता, और इसलिए ये जो गप चलाए जा रहे हैं, ये जो गप चलाए जा रहे हैं, न ये हमारी इच्छा है, न इरादा है, न सोच है। हम इस दिशा में कभी जा नहीं सकते हैं, आप चिंता मत कीजिए।
अब आप इस प्रोजेक्ट में सुनिए कि रेलवे का कौन सा हिस्सा प्राइवेट हाथों में दिया जा रहा है। इसकी जानकारी वरिष्ठ पत्रकार Ravish Kumar ने एन डी टी वी पर अपने शो prime time में दी।
इस मुद्रीकरण का बड़ा हिस्सा रेलवे से भी आने वाला है। एक लाख बावन हजार करोड़ का लक्ष्य है।
रेलवे की लिस्ट देखकर यकीन नहीं होता कि अब बेचने की शुरुआत नहीं है। चार सौ रेलवे स्टेशन, नब्बे यात्री गाड़ियां, दो सौ छप्पन गुड्स शेड्स, पंद्रह रेलवे स्टेडियम, चार पर्वतीय रेलवे, कोंकण रेलवे के सात सौ इकतालीस किलोमीटर, फ्रेट कॉरिडोर के छह सौ चौहत्तर किलोमीटर, ट्रैक पर ओवरहेड इक्विपमेंट का चौदह सौ किलोमीटर, ये सब प्राइवेट सेक्टर को दिए जाएंगे। लेकिन आप इसे बेचना ना समझें, सरकार चाहती है कि आप इसे मुद्रीकरण ही समझें। इस तरह दिल्ली की सात रेलवे कॉलोनियों की जमीन को मोनेटाइज किया जाएगा।
पी टी आई के अनुसार सड़कों के मोनेटाइजेशन से केंद्र को एक पॉइंट छह जीरो लाख करोड़ मिलेंगे। बिजली से केंद्र सरकार को पैंतालीस हजार दो सौ करोड़ रुपए का राजस्व मिलेगा। टेलीकॉम सेक्टर से सरकार को पैंतीस हजार एक सौ करोड़ रुपए मिलेंगे। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के पच्चीस हवाई अड्डों को निजी कंपनियों को देने भी सरकार जा रही है। इससे सरकार को लगभग बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए मिलने वाले हैं। इस मुद्दे पर कुछ सवाल राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर उठाए।
अब देखिए, ये जो एसेट्स हैं इनको बनाने में सत्तर साल लगे हैं और इनको बनाने में हिंदुस्तान की जनता ने लाखों करोड़ रुपए अपना पैसा डाला है। ये पूरा का पूरा तीन चार लोगों के हवाले किया जा रहा है। आपसे कहा जा रहा है भाई और बहनों, National Monetisation Pipeline ये आपका भविष्य है। ये ये जो आपका भविष्य है इसको बेचा जा रहा है, इन तीन चार उद्योगपतियों को गिफ्ट दी जा रही है।
सरकार ने सरकारी संपत्तियों को मोनेटाइज करने की तैयारी कर ली और मीडिया में इस मुद्दे पर डिबेट तक देखने को नहीं मिली। मीडिया इस वक्त अफगानिस्तान के मुद्दे पर ज्यादा व्यस्त है, शायद इसलिए।
सी ए ए क्या सुरक्षा कवच है?
क्या कांग्रेस पार्टी की भी आंखें खुल रही हैं इसको लेकर?
संकट की घड़ी कांग्रेस को इसमें भी क्या सियासत दिखाई दे रही है? कम से कम संकट में तो बख्श दीजिए सर।
नसरुद्दीन शाह कहते थे, आमिर खान कहते थे कि मुझे तो बड़ा डर लग रहा है जी हिंदुस्तान के अंदर, थर थर कांप रहे हैं हम।
सी ए ए पर गुमराही गैंग को जवाब मिला है क्या? गुमराही गैंग।
फिर भारत में लोग सवाल खड़ा करते हैं कि अमीश देवगन आप क्यों ये बार बार बोलते हैं कि जिनको भारत पसंद नहीं है वो बगल का मुल्क है तालिबान, उधर निकल ले।
कि समाजवाद बबुआ धीरे धीरे आई, हाथी से आई, घोड़ा से आई, नोटवा से आई, बोटवा से आई, समाजवाद बबुआ जाति से आई।
जाति के आधार पर जनगणना से सरकार क्यों बच रही है?
एक दलील लेकर आए हैं तेजस्वी यादव, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि पेड़ पौधे, जानवर, पशु सबकी गिनती होती है तो जात पूछी जानी चाहिए।
बॉल अब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के पाले के अंदर है।
तो क्या ये कमंडल बनाम मंडल पार्ट टू की तैयारी है?
सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री मोदी की एक वीडियो काफी वायरल हो रही है, जिसमें वह ओलंपिक्स में मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों से कुछ कह रहे हैं।
मैं ऑक्शन कर देता हूँ।
तो ये मैं ऑक्शन करूंगा, मैं इसको ऑक्शन कर सकता हूँ।
आने वाले समय में देखना ये होगा कि सरकार द्वारा उठाए इस कदम से क्या हमारे देश की अर्थव्यवस्था दोबारा पटरी पर आती है या नहीं। क्या इस कदम से सरकार को फायदा होगा या नुकसान और आम जनता पर क्या असर होगा, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। Bureau report, Punjab today T V.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.